सवाल ये है कि देश के नुकसान में कौन अपना फायदा ढूंढ रहा है? अनंत जी, पूरी बात आपने सुनी, कौन है ऐसा जो देश का भला नहीं चाहता है?
देश में या विदेश में? मुझे तो लगता है कि देश में भी कुछ लोग ऐसे हैं जो विदेशी ताकतों के इशारे पर, मैं लगातार इस दिशा में बोल भी रहा हूँ, लिख भी रहा हूँ कि जो विकसित भारत के स्वप्न को पंचर करना चाहता है, वो ऐसी ताकतें लगातार निरंतर लगी हुई हैं और उनको उनको सिर्फ देश में ही नहीं, विदेश से भी उनको फंडिंग भी हो रही है, उनको आइडियोलॉजिकल सपोर्ट भी हो रहा है। ये जो संविधान लहराने वाला आइडिया है, ये इंडिया का नहीं है। ये माओ के ज़माने में जब वो लाल क्रांति हुई थी, तब वहाँ एक लाल किताब की क्रांति हुई थी और रामकृपाल जी बैठे हैं, वो वो यही छोटा लाल किताब वहाँ लहराया जाता था। तो मैं किसी दल को देशद्रोही नहीं कह सकता किसी को, क्योंकि वो भी अपने ही लोग हैं, लेकिन उनकी जो आइडियोलॉजी है, जो विचारधारा है, वो भारत को वैश्विक स्तर पर बहुत उसकी व्याप्ति हो जाए, इसको संदेह की दृष्टि से देखते हैं। क्योंकि जो पिछले आठ दस वर्षों में हमने देखा कि भारत की धमक वैश्विक मंचों पे बहुत बड़ी है और उसके उसका कारण प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी है। 2024 के चुनाव में अगर भारतीय जनता पार्टी को 2240 सीटें आई तो आप ये समझिए कि नरेंद्र मोदी की अभूतपूर्व लोकप्रियता थी। अगर न होती तो जितनी ताकतें राउंड द क्लॉक लगी हुई थी उन ताकतों को सफलता मिल जाती है। और याद करिए ये शुरू कब से हुआ? बोस्टन में जब नरेंद्र मोदी ने कहा था अब की बार ट्रंप सरकार, तभी से कान लोगों के खड़े हुए कि भाई ये तो अब विदेशों में आकर भी सरकार बनवा रहा है। तो वो उस तरह से चीजें वहां से शुरू हुई, वहां से फंडिंग स्टार्ट हुआ, वहां लोगों को मिलना जुलना आरंभ हुआ, वहां की संस्थाएं जो लॉबिस्ट हैं, अब देखिए अब बांग्लादेश जो हुआ उसको भारत को निशाने पे लेके किया गया है और बांग्लादेश में अमेरिका की भूमिका अभी भी संदिग्ध है। अमेरिका के जितने भी लॉबिस्ट हैं, जिस दिन उन्होंने शपथ ली मोहम्मद यूनुस ने, उस दिन दनादन 20-22 ट्वीट हुए हैं कि ये बहुत अच्छा काम हुआ, ये बहुत अच्छा काम। ये भारत को घेरने का प्रयास है। ये बांग्लादेश में तख्ता पलट करवाकर अमेरिका अपनी चलाने के चक्कर में एशिया में उसका कुछ बचा नहीं था। अब पाकिस्तान तो अब न नौ में न नब्बे में, उनकी कोई वक़्त ही नहीं रही बेचारों की। तो अमेरिका को एक ऐसा ऐसा कठपुतली शासन करने वाला आदमी चाहिए था जो मोहम्मद यूनुस के रूप में उनको मिलता है। और मोहम्मद यूनुस की तस्वीरें आप देखिए हर जगह वो उसी कॉकस से जुड़े हुए हैं जो जॉर्ज सोरोस से जाके जुड़ता है। तो मुझे लगता है कि प्रधानमंत्री जब ये सारी बातें कहते हैं तो देश की कुछ ताकतें अवश्य, जो एनजीओ संस्कृति जहां फंडिंग होती है, जितने प्रकार के फाउंडेशन फाउंडेशन ये भारत में फंडिंग करते हैं, और सबकी दिक्कत ये हो गई है कि अभी होम मिनिस्ट्री ने जो विदेश से चंदा लेने वाला था उस पर बहुत सख्ती कर दी है।
बहुत हज़ार से ज़्यादा एनजीओ को।
आप आप जिस मसले के लिए चंदा ले रहे हैं आपको उसी में खर्च करना पड़ेगा। ये नियम बहुत सख्ती से लागू किया। पहले क्या होता था कि आपने रिसर्च के नाम पे विदेश से पैसे लिए और पॉलिटिकल एक्टिविटी में उसको लगा दिया, आपने एजुकेशन के नाम पर विदेश से पैसे लिए और आपने पॉलिटिकल एक्टिविटी में उसको डाइवर्ट कर दिया। अब ये सब बंद हो गए हैं।
हम्म।
तो ये ऐसा नहीं है कि सिर्फ बाहर के लोग इससे भन्नाए हुए हैं, अंदर के लोगों को भी बड़ी तकलीफ हो रही है जो इसी देश के हैं, जिनका दाना पानी खाना पीना सब विदेशी धन से चलता था, उनको थोड़ी परेशानी हो गई, इसलिए वो एकजुट आपको दिखाई देंगे। ये एकजुटता कितने दिनों तक चलेगी इसमें मुझे संदेह है, क्योंकि इसकी बुनियाद स्वार्थ और धन पर टिकी हुई है।
ये इसका थोड़ा कॉन्टेक्स्ट हमको समझना चाहिए। बांग्लादेश में जो हुआ उसके बाद प्रधानमंत्री का कहना कि यहां भी कुछ लोग अराजकता फैलाना चाहते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल
बयान भी आ गए सौरभ जी, ऐसे बयान भी आ गए,
बिल्कुल।
हाँ, कुछ तो चाह रहे हैं कुछ लोग तो।
हाँ, कि भारत में भी हो सकता है ऐसा।
सौरभ, भगवान ना करे ऐसी कोई सिचुएशन हो कि भारत पे हर तरफ से आक्रमण हो, उस वक्त कुछ लोग जो है सबसे पहले भारत से भागेंगे, जिनके यूएस में, यूके में, यूरोप में इन्वेस्टमेंट्स है, मिडिल ईस्ट में इन्वेस्टमेंट्स है, उनके बच्चे जो है सेटल्ड है, कई सारे लोग हैं, मैं सबकी बात नहीं कर रही हूँ, लेकिन कई सारे लोग जिनके एक पाँव जो है बाहर है और एक पाँव अंदर है, वो एनार्की चाहेंगे कि भारत में हो। अभी जिस दौर से पूरी दुनिया गुजर रही है, एक ऑलमोस्ट एक ग्लोबल ऑर्डर के का एक डिसरप्शन हो रहा है बहुत बड़े मैसिव स्केल पे। वो धीरे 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 लोगों को समझ आएगा कि कैसे हो रहा है, क्या हो रहा है। जो 1990 में जब सोवियत यूनियन टूटा था, उस वक्त जो ग्लोबल ऑर्डर टूट गया, जो हम बाइपोलैरिटी की तब बात करते थे कि दो बड़ी ताकतें पूरी दुनिया को बांट के रखे थी और चल चला रही थी, और उसके बाद से अभी तक जो 35 साल से हम देख रहे हैं एक यूनिपोलैरिटी दुनिया में है, एक सबसे बड़ी ताकत अमेरिका जो पूरी दुनिया को चला रही है, उसका ग्लोबल ऑर्डर टूट रहा है। और उस उस प्रोसेस में कई सारे लोग जो 35 साल जिन्होंने अपनी एम्पायर्स खड़ी की, अपनी इन्वेस्टमेंट्स बनाई, विदेशों में अपने बच्चों को भेजा, सेटल किया, उनके लिए परेशानी का वक्त है, क्योंकि कई सारी दुकानें जो है वो बंद हो रही है। इनफैक्ट विजय जी ने बिल्कुल सही कहा कि जो एफसीआरए की जो कानून है, जो बहुत सख्त तरीके से इम्प्लीमेंट हुए पिछले पाँच साल में, कई सारी जो अभी इनफैक्ट जब बजट भी आया, कई सारे लोगों को आपत्ति हुई ये कि ये इसमें कि भारत को एफडीआई चाहिए चाइना से।
आ, तो कई लोगों को परेशानी हुई कि क्यों भाई, और और प्रधानमंत्री लगातार आत्मनिर्भरता की बात कर रहे हैं, लगातार अपनी defence industry, domestic defence industry की बात कर रहे हैं। तो विदेशी ताकतें जो है, खासकर यूएस जो है, ये बहुत पसंद नहीं आएगा। ऑलरेडी वो चाइना को थ्रेट मानते हैं सबसे बड़ा, और इस बीच में अगर इंडिया भी अपने आप में आत्मनिर्भर होता है, अपने पाँव पे खड़ा होता है, तो ये तो डबल प्रॉब्लम है।
जी, ये ये ये।